नमस्कार और आप देख रहे हैं palpal. हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने रविवार को ई चौपाल का उद्घाटन के अवसर पर बताया कि अब करनाल की तीन सौ बयासी ग्राम पंचायतों में से दो सौ अट्ठासी पंचायतों में साइबर ऑप्टिकल केबल बिछाने का कार्य पूरा हो चुका है, जबकि दो सौ पच्चीस ग्राम पंचायतों को इंटरनेट और वाई-फाई की सुविधा सुचारू रूप से चल रही है। इसके लिए उन्होंने जिला की पंचायतों को बधाई दी है। उन्होंने कहा कि इस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, भारत नेट और कॉमन सर्विस सेंटरों की मेहनत का प्रतिफल है। आज के समय की आवश्यकता है और ग्राम हो या शहर, सभी जगह पर मोबाइल एवं कंप्यूटर का प्रयोग हो रहा है। अब तो घड़ियां भी इंटरनेट से कनेक्ट हो गई हैं। दूरसंचार क्रांति ने दुनिया में एक और दूसरे से दूरियां खत्म की है, तो वहां कोई भी व्यक्ति घर से देश व विदेश में और दुनिया के किसी भी कोने में बातचीत कर वह संदेश भेज सकता है। उन्होंने कहा कि पहले छोटे छोटे कामों के लिए व्यक्ति को सरकारी कार्यालयों के चक्कर काटने पड़ते थे, अब इंटरनेट के माध्यम से ऐसे कार्य घर बैठे ही उनका लाभ ले सकते हैं। उन्होंने कहा कि इनके चार्जेस भी बहुत जायज़ हैं, मात्र दस रुपये खर्च करके इंटरनेट का प्रयोग कर सकता है, जिसे आवश्यकता अनुसार बढ़ाया या घटाया जा सकता है। मुख्यमंत्री ने आगे बताया कि हरियाणा में साढ़े पाँच सौ ऐसी सेवाएं व योजनाएं हैं जिनका लाभ लेने के लिए ऑनलाइन फॉर्म भरे जाते हैं। सरकार की मेरी फसल मेरा ब्यौरा योजना भी किसान के हितकारी है, जिसका विवरण पोर्टल पर डालना होता है। और ख़ास बात यह भी है कि इसके लिए दस रुपये प्रति एकड़ के हिसाब से सरकार संबंधित किसान को भी देती है। हरियाणा में बहुत से किसानों ने इसे अपनाया है और उन्हें मंडियों में फसल बेचने में किसी प्रकार की कठिनाई भी नहीं आई। मुख्यमंत्री ने कार्यक्रम में उपस्थित विभिन्न पंचायतों के सरपंचों के माध्यम से अपील कर कहा कि सरकार किसी भी वर्ग के लिए जो निर्णय लेती है उसका लाभ उठा लेना चाहिए। palpal चंडीगढ़ से विशेष रिपोर्ट।
करनाल की इतनी बड़ी संख्या में ग्राम पंचायतों को सबको इंटरनेट से जोड़ने के लिए जो वाईफाई की स्कीम शुरू की जा रही है, आज की जो आवश्यकता है वास्तव में चाहे गांव हो चाहे शहर हो चाहे कोई भी कोना हो, हर व्यक्ति को इसकी आवश्यकता लगती है। इंटरनेट का कनेक्शन चाहे वो मोबाइल के लिए आवश्यकता हो, हमारे आईपैड के लिए आवश्यकता हो, हमारे लैपटॉप के लिए आवश्यकता हो, कंप्यूटर के लिए आवश्यकता हो, और अब तो यहाँ तक है कि हमारी जो घड़ियाँ हैं इसमें भी इंटरनेट की आवश्यकता पड़ने लग गई। इसमें भी बहुत सी चीज़ें घड़ी के माध्यम से उनको जानकारी मिल जाती है। दुनिया में इस सारे सिस्टम के कारण से जो हमारी दूरियां हैं वो एक प्रकार से ख़त्म हो गई हैं। अब बहुत दूरियां नहीं रही हैं। अब तो कोई भी चीज़ अपने घर में बैठे हुए, अपने गांव में बैठे हुए, देश और दुनिया के किसी कोने में भी हमको कोई चीज़ अप्लाई करनी है, कोई शिकायत भेजनी है, कोई भी कागज़ भेजना उस नाते से भेज सकते हैं, बात करनी है बात कर सकते हैं, संदेश भेजना है चाहे व्हाट्सएप पर चाहे एस एम एस पर हम भेज सकते हैं। तो इस नाते से बहुत सुविधाएं ये हमारी बढ़ गई हैं। कोई ज़माना था कि छोटी ही चीज़ के लिए भी हमको दफ्तरों के चक्कर काटने पड़ते थे, तहसीलदार के, पटवारी के, फिर डी सी ऑफिस के, फिर कहीं कभी कभी तो वहाँ तक भी बात नहीं बनती थी तो हम चंडीगढ़ प्रदेश कार्यालय में पहुँच, प्रदेश का जो सेक्रेटरीएट है वहाँ पहुँच जाते थे। लेकिन अब हर चीज़ को अपने घर बैठे हम देश और दुनिया के प्रदेश के किसी दफ्तर में, किसी कोने में इन सुविधाओं का लाभ ले सकते हैं। और जहाँ तक इस सुविधा का लाभ लेने के लिए जो चार्जेस लगाए गए हैं, नॉमिनल बहुत कम से कम दस रुपये से शुरू किया है, बाकी तो जो जिसका जितना उपयोग होगा उस नाते से वो कर सकता है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि ग्रामीण क्षेत्र में कोई व्यक्ति जितना उपयोग करता है वो दस रुपये और पच्चीस रुपये से ज़्यादा उसको जरूरत पड़ेगी। हाँ, कोई व्यवसाय किसी ने करना है, सी एस सी सेंटर का कोई कनेक्शन लेना है, वो तो जितना काम करता है उतना ही उसको वो कनेक्शन लेना पड़ेगा, वो तो अपनी कमाई भी उसमें से करेगा। आज ऐसे ऐसे सी एस सी सेंटर्स हैं कि वी एल ईज पच्चीस हज़ार पचास हज़ार एक वी एल ई मुझे मिला, वो करना मेरा हर महीने अस्सी हज़ार रुपये की इनकम होती है, क्योंकि लगभग साढ़े पाँच सौ हमारी सेवाएं हैं और योजनाएं हैं जिनके फार्म सीधे ऑनलाइन भरे जाते हैं, तो उन ऑनलाइन योजनाओं के माध्यम से बड़े लाभ भी ले सकते हैं। आज तो सरकारी स्कीमें भी, चाहे हमने मेरी फसल मेरा ब्यौरा ब्यौरा योजना को इसको चालू किया, चाहे हमने कोई भी योजना जो नई योजना है उसको पोर्टल के माध्यम से हम शुरू करते हैं और लोग कहते हैं कि अपने गांव में बैठे बैठे इसकी जानकारी दे दो। किसानों के लिए तो हमने ये भी कहा है कि आप सी एस सी सेंटर पर जाओ, आपको पैसा देना नहीं है, बल्कि दस रुपये एकड़ के हिसाब से सरकार आपको देगी, पचास रुपए तक तो सरकार उस किसान को देगी जो अपनी जानकारी वाइफ उसमें आ, मेरी फसल मेरा ब्यौरा में भर के आएगा। बहुत किसान इसका लाभ लेने लगे हैं। आधे से ज़्यादा किसानों ने इस बार अपने आप को रजिस्टर कर, रजिस्टर कराया था। जो रह गए थे उनको मंडियों में कठिनाई काफ़ी आई। अब जब उनके पोर्टल खोले गए हैं तो सब लोगों ने रजिस्ट्रेशन कराना शुरू कर दिया। ऐसे मेरे गांव के सरपंचों के माध्यम से इस किसानों को भी निवेदन है कि जो बात सरकार कहती है उसको तुरंत करना चाहिए, उसके बहुत लाभ होते हैं, वरना बाद में पछताना पड़ता है। तो इन सारी सुविधाओं को वाईफाई के माध्यम से हम इसका उपयोग करें, यही मेरी आपसे निवेदन है, अपील है, मेरा आग्रह भी है। इसका बहुत बड़ा लाभ होगा।